नमस्कार दोस्तों, मैं Bhupendra Mishra स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों आज से आप सभी को मैं संविधान पढ़ाने वाला हूं और एकदम नए अंदाज में, ऐसा जिससे आप लोग पढ़ेंगे और एक ही बार में आपको संविधान याद हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और ये संविधान के ऊपर मेरा पहला वीडियो है, अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग संविधान पढ़ने वाले हैं तो ये तो जान लें कि संविधान होता क्या है। जैसे मान लीजिए अगर आप लोग कोई एक संस्था ही बना रहे हैं, अब हम लोग उस समय तो हमारा देश आज़ाद हो रहा था ना, मान लीजिए हम लोग कोई संस्था बना रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपको संस्था को अच्छे से चलाना है तो क्या करोगे, चुपचाप संस्था बना करके छोड़ दोगे, जाए संस्था अपने आप जैसे चलना है चलता रहे, ऐसा होता है क्या? नहीं, संस्था के लिए नियम कानून बनाते हैं कि अगर कोई अच्छा करेगा तो उसके लिए क्या करेंगे, अगर कोई बुरा करेगा तो उसके लिए क्या करेंगे, संस्था में किसको कैसे कैसे रखना है, कैसे किसी की भागीदारी बढ़ाना है, ये सब नियम वम कानून वानून बनाते कि नहीं बनाते कि हमारा फैक्ट्री अच्छे अच्छे से चले, नहीं तो गए बुड़ जाएगा ना फैक्ट्री आपका अगर कोई ढंग से काम वाम नहीं करेंगे तो। ऐसा ही था जब देश बन रहा था। तो हमारे देश का जो संविधान है ना, संविधान क्या होता है? संविधान जो है दोस्तों वो किसी भी देश या संस्था के द्वारा निर्धारित किए गए नियम जिसके द्वारा उस देश या संस्था को सुचारू ढंग से चलाया जा सके, वो क्या कहलाता है, उस देश का संविधान कहलाता है। मतलब क्या है, ये सब नियम कानून है जिससे उस देश को चलाया जा सके। जैसे कि आपको एक फैक्ट्री को अच्छे से चलाना है तो उसके लिए आप लोगों ने जो नियम कानून बनाया है, वैसा ही आपको देश को अच्छे से चलाना है उसके लिए जो नियम कानून बना रखे हो वो क्या कहलाएगा, उस देश का संविधान, ठीक है। संविधान को अगर आप लोग जान गए, किसी भी देश के अगर संविधान को पढ़ लिए तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि उस देश की राजनीतिक व्यवस्था कैसी होनी है, न्यायिक व्यवस्था कैसी होनी है, और साथ ही साथ वहाँ के लोगों के हितों की रक्षा कैसे किया जा रहा है, ये सब का सब उस संविधान में लिखा हुआ होता है। ये सब हम सभी को पढ़ना है भारत के संविधान में। अब बात करते हैं दोस्तों संविधान कितने प्रकार का होता है, ठीक है। तो संविधान दोस्तों दो प्रकार का होता है, पहला होता है अलिखित संविधान और दूसरा होता है लिखित संविधान। अलिखित संविधान क्या है, जैसे मैं बोल दिया मेरा फैक्ट्री बनाया ना, अगर कोई मजदूर एक दिन एब्सेंट रहा तो मैं उसकी सैलरी 2 दिन काट दूंगा, मेरे ऊपर है, मैं जैसा नियम बनाया, अलिखित है, मैं बोलूंगा वही होगा। लेकिन अगर लिखित संविधान है मैं लिख दूंगा, हाँ कोई एक दिन अगर एब्सेंट रहा उसके 2 दिन की सैलरी काट लेनी मेरे को, समझ में आया? तो लिखा हुआ है, मन किया, अलिखित में क्या है, मन किया ना, चल ले जा छोड़ दिया तेरे को, अलिखित है, वहां के लोगों के ऊपर है ना। तो ऐसा संविधान जो लिखित रूप में ना हो वो क्या कहलाता है, अलिखित संविधान। हम लोग जनरली पढ़ते हैं कि इंग्लैंड का जो है ना संविधान वो अलिखित संविधान है। इंग्लैंड का ही नहीं, इजराइल, कनाडा, सऊदी अरब, यहाँ का जो संविधान है दोस्तों, साथ साथ न्यूजीलैंड, उसका संविधान क्या है दोस्तों, वो अलिखित संविधान है। अब बात करते हैं लिखित संविधान। हमारे देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है।
तो पहला लिखित संविधान कौन सा था? पहला लिखित संविधान जो था ना वो था अमेरिका का। विश्व का सबसे पहला लिखित संविधान है किसका? अमेरिका का। सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश अमेरिका। और सबसे बड़ा लिखित संविधान बोलेगा ना वो है हमारे देश भारत देश का। अब ऐसा देखिए, हमारा देश तो गुलाम था अंग्रेजों का, ठीक है, तो ऐसा थोड़ी कि हम लोग अंग्रेजों को बोले भैया भैया हमको अपना ना संविधान बनाना है, अंग्रेज बोलेंगे ले बना ले, ऐसे थोड़ी होता है। सबसे पहले सन 1934 में MN Roy जी ने संविधान सभा की मांग रखी थी कि एक संविधान सभा होना चाहिए जो हमारे देश का कैसे चलाया जाएगा इसके बारे में बताएगा, ठीक है। 1934 में सबसे पहले MN Roy ने रखा था। और 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, उस समय क्या था जब हम लोग गुलाम थे तो कांग्रेस जो भी एक्टिविटी करती थी, जनरली आज हमारे पास जो भी डाटा है वो कांग्रेस का ही है, ठीक है। तो जो भी उस समय सबसे ज़्यादा सक्रिय थी हमारे देश के हितों के बारे में सोचने के लिए, तो वो थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। और साथ ही साथ ही बहुत सारे लोग भी थे जो क्रांतिकारी थे, उन लोग भी थे, सब के सब देश के हित के लिए सोच रहे थे। लेकिन मेनली अगर किसी का नाम उठ के आता है तो वो होता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। तो अब MN Roy जी ने 1934 में बोल दिया ना, तो कांग्रेस कैसे पीछे रहे। कांग्रेस वालों ने 1935 में घोषणा किया कि हमारे देश का क्या होना चाहिए, संविधान होना चाहिए, या उन्होंने भी मांग रखा। जब 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी बोलते हैं कि भारत के संविधान सभा में वयस्क मताधिकार के द्वारा लोगों का चुनाव होगा, ठीक। तो अब अंग्रेज, ऐसा उस समय तो हम लोग गुलाम थे ना, अपना कोई भी काम होना है तो अंग्रेजों से पूछ करके होना है। तो अब अंग्रेजों जो ब्रिटेन के जो संसद था उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, संविधान सभा बनाना चाह रहे हो तो बना लो। अगस्त 1940 में लोग मान लेते हैं और इसको कहा जाता है अगस्त प्रस्ताव, अगस्त 1940 का प्रस्ताव कहा जाता है। अब हो गया कि हाँ हमारे देश का संविधान बनेगा और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद उसको लागू कर दिया जाएगा, ऐसा सब ब्रिटेन वाले लोग मान गए थे। इसके लिए अब भेजा गया दोस्तों स्टेफर्ड क्रिप्स को, ठीक है, कि वो जाएं, वो एक्चुअल में कैबिनेट मंत्री थे ब्रिटेन के, और वो जाएं और साथ ही साथ यहाँ के लोगों का मदद करें कि उन लोग संविधान सभा बना सके, यहाँ के देश का संविधान बना सके, टोटल हमारा मदद करने के लिए स्टेफर्ड क्रिप्स को भेजा गया था। लेकिन हुआ क्या, मुस्लिम लीग ने बहिष्कार कर दिया उसका। उन्होंने बोला कि नहीं, ये जो संविधान सभा बना रहे हो उसमें मैक्सिमम लोग हिंदू होने वाले हैं, हमारे हितों की रक्षा कौन करेगा।
नहीं नहीं जुड़ना ही नहीं मेरे को वो संविधान सभा में, अब फिर क्या रे क्या, तो क्रिप्स प्रस्ताव खत्म। अब 3 सदस्यीय टीम आती है हमारे देश के संविधान बनाने के लिए, ठीक है। इन 3 सदस्यों में भी स्टीफन क्रिप्स भी रहते हैं। अब क्या था, ये 3 सदस्यीय टीम जो थी उन्होंने मुस्लिम लीग को किसी तरीके से मना लिया कि हम यहाँ पर क्या करेंगे, जनसंख्या के हिसाब से देंगे, हम आपको भी प्राथमिकता दिया जाएगा, ये सब कुछ कुछ बोल बाल के मुस्लिम लीग को समझा लिए कि संविधान सभा बने और उसमें वो लोग भी रहेंगे, ठीक है। तो अब बात आता है कि संविधान सभा बनेगा तो उसमें कितने लोग होंगे। तो संविधान सभा में दोस्तों टोटल 389 सदस्य होने थे, ठीक है। अब 389 सदस्यों में जो 296 मतलब 296 भारतीय क्या करना चाहते हैं, 2 ना छक्का मारना, 296 तो 2 ना छक्का मारना, ठीक है। ब्रिटिश प्रांत से 296 सदस्य चुन करके आने थे, 2 ना छक्का मारने, ठीक है। और जो देसी रियासत थे वो 93 थे, नई 3 मतलब नहीं आएंगे हम लोग। 93 क्या थे, देसी रियासत से सदस्य चुन करके आने वाले थे, ठीक है ना। अब उसमें भी बांटा गया था, देसी रियासत तो चलो ठीक है, वो राजा लोग जो रहेंगे अपने एक प्रतिनिधि को भेज देंगे, लेकिन ये जो 296 सदस्य थे इनको भी बांटा गया था। सदस्य जो थे वो 11 गवर्नर के प्रांतों से चुन करके आने वाले थे और जो बचे 4 वो आयुक्तों के प्रांतों से चुन करके आने वाले थे दोस्तों, ठीक है। अब ऐसा थोड़ी है कि संविधान सभा तो बना रहे हैं तो ये मैं आऊँगा संविधान सभा में, ऐसा थोड़ी होगा, कुछ ना कुछ तो क्राइटेरिया था ना। तो अंग्रेजों ने उस समय क्या किया था, बढ़िया कॉन्सेप्ट लगा के रखे थे कि हर 10 लाख लोगों में से एक व्यक्ति चुन करके आएगा। वो 296 सदस्यों की बात कर रहा हूँ ना, ठीक है। वो जो 296 सदस्य हैं उनमें से हर 10 लाख लोगों में एक व्यक्ति चुन करके आने वाला था। और वहाँ पर मुस्लिम लीग पहले नहीं मान रहा था ना, तो वहाँ पर क्या किया गया था, इन जो सीट थे इनका आवंटन किया गया था जाति के आधार पर, और 3 समुदायों में बांटा गया था, मुस्लिम, सिख और तीसरा था सामान्य। जो मुस्लिम और सिख नहीं है वो क्या आएंगे, सामान्य में आएंगे, ठीक है। और बाकी का वहाँ का जो देसी रियासतों का था वो वहाँ के राजा के ऊपर था कि आप जिसको भेज दो भैया, वो वहाँ के राजा के ऊपर छोड़ा गया था, जो 93 सीटें थी, ठीक है। अब बात आता है चुनाव का समय।
संविधान सभा के लिए चुनाव जुलाई अगस्त 1946 में हुआ। अब ये जो टोटल 296 सीटें थी दोस्तों, दो भागों में बढ़ता है, 73 मिलता है मुस्लिम लीग को और 208 मिलता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को। अब ये जो टोटल 296 है दोस्तों, इनमें से 213 लोग सामान्य थे, 79 मुस्लिम थे और 4 सिख थे। इनमें से भी दोस्तों 33 ST थे और 12 महिलाएं थीं। हमारे संविधान सभा में कितनी महिलाएं थीं दोस्तों? तो 12 महिलाएं थीं। और कितने ST लोग थे? तो वो थे 33 लोग। ये सभी की सभी डाटास को याद रखिएगा, ठीक है। जैसे कि अगर याद रखना है तो सिंपल सा है, जैसे मुस्लिम लीग नहीं आई थी तो मुसलमान कितने थे? भारत का जब संविधान बना था तो उसमें 7 9 7 देने नहीं आए, 79, ठीक है। मुस्लिम लीग ने बहिष्कार कर दिया था, वो एक्चुअल में उनको 73 सीटें मिली हुई थी। लेकिन अगर जो संविधान सभा था उसमें 79 क्या थे? मुस्लिम थे, तो 7 देने नहीं आए, 7 9 79 उनको मिला था। 7 2 1 3 किसको मिला? जनरल को। 4 सिख थे, सिख लोग हमेशा बहुत तगड़े होते हैं चौके छक्के मारने में, तो 4 क्या थे? सिख थे, ऐसे करके याद रख सकते हो। और 12 महिलाएं थी, 33 ST थे, ठीक है। अब जो 93 सीटें थी ना दोस्तों, देसी रियासतों को आए अच्छी नहीं, हम लोग राजा है ना, अगर अंग्रेज चले भी जाएंगे तो हम अपना नियम कानून चलाएंगे ना भाई, क्यों दे किसी को, हमारे प्रांत में हमारा राज चलेगा। ये कॉन्सेप्ट सोच करके वहाँ के जो राजा थे उन्होंने किसी को भेजा नहीं, तो 93 सीट तो खाली रही। अब चुनाव वुनाव सब हो चुका है, अब हमारे देश का संविधान बनाना है। तो संविधान बनाने के लिए एक संविधान सभा बना था, सबके सब बैठे हुए थे, ठीक है। अब ऐसा थोड़ी है कि अगर कोई सभा होगा तो उसका कोई ना कोई तो अध्यक्ष होगा ना, नहीं तो फिर सभा काम कैसे करेगी। कोई भी सब सदस्य, मैं भी सदस्य हूँ, मैं पहले बोलूँगा, मैं पहले बोलूँगा, तो थोड़ा सा दिक्कत आता ना। तो एक किसी ना किसी को अध्यक्ष बनाया जाता हमेशा। तो उस समय पर अध्यक्ष का चुनाव नहीं हुआ था, तो जो सबसे वरिष्ठ सदस्य थे वो थे सच्चिदानंद सिन्हा जी, और उनको जो अस्थायी तौर पर 9 दिसंबर सन 1946 को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। 9 दिसंबर सन 1946 को क्या हुआ, संविधान सभा की पहली बैठक हुई है, कोई अध्यक्ष चुनाव नहीं हुआ था। तो जो सबसे उम्रदराज सदस्य थे, ठीक है, उनको क्या किया गया, अध्यक्ष बना दिया गया। तो अब ये कहाँ से लॉजिक आया कि 19 को बना दे, सबसे ज़्यादा उम्र के हैं, तो ये कॉन्सेप्ट था फ्रांस का। फ्रांस का नियम है दोस्तों, यदि अध्यक्ष का चुनाव नहीं हुआ है तो जो सबसे वरिष्ठतम सदस्य हो गए उनको वहाँ का उस टाइम के लिए अध्यक्ष बनाया जाता है। ये फ्रांस का कॉन्सेप्ट है ना, इसलिए हमारे देश में भी इस चीज़ को लागू किया गया था। बाद में 11 दिसंबर सन 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को हमारे देश का जो संविधान सभा है उसका स्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया था। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हमारे देश के, जो कि आगे चल के प्रथम राष्ट्रपति भी बनते हैं, उनको हमारे संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया 11 दिसंबर सन 1946 को। ठीक है, अब दो उपाध्यक्ष भी थे, HC Mukherjee जी और VT Krishnamachari जी। मतलब हमारे संविधान सभा में एक अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी और दो उपाध्यक्ष HC Mukherjee जी और VT Krishnamachari जी थे। अब हमारे देश के संविधान का जो कार्य है दोस्तों वो स्टार्ट होता है और 13 दिसंबर सन 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू उद्देश्य प्रस्ताव लाते हैं। और ये जो उद्देश्य प्रस्ताव था दोस्तों, मोटे तौर पर कहा जाए तो हमारे देश का संविधान कैसा होने वाला है ये इसमें लिखा हुआ था, पूरा का पूरा चीज। मतलब हमारे देश का संविधान बनने वाला कैसा है ये इस उद्देश्य प्रस्ताव में था। बहुत ही कम शब्दों में हमारे देश के संविधान की व्याख्या कर दी गई थी। इसको 22 जनवरी सन 1946 को सभी सदस्यों के द्वारा मान लिया जाता है। अब क्या है दोस्तों, देश में उस समय क्रांतिकारी आंदोलन चल रहे थे, तो बाकी जो लोग थे, जो देसी रियासतें थी, वहाँ के लोग भी अब भारत में जुड़ना चाहते थे। वो भी चाहते थे कि हम कोई राजा वाजा ना हो, सब बराबर हो। तो बहुत उधर क्रांतिकारी आंदोलन चलते रहता था। इसके कारण से 28 अप्रैल सन 1947 को 6 राज्यों के प्रतिनिधि हमारे देश के संविधान सभा में शामिल होते हैं। और 3 जून सन 1947, डेट याद रखना बहुत जरूरी है, 3 जून सन 1947 लॉर्ड माउंटबेटन योजना, इसने भारत को दो भागों में बांट दिया। लॉर्ड माउंटबेटन योजना के अंतर्गत कहा गया कि भारत को दो भागों में बांटा जाएगा, एक होगा भारत और एक होगा पाकिस्तान। जो जहां चाहे वहां जाकर के रह सकता है। एक्चुअली में कॉन्सेप्ट ये था कि पाकिस्तान में पूरे के पूरे मुसलमान रहेंगे और भारत में पूरे के पूरे हिंदू रहेंगे। ठीक है, ये था लॉर्ड माउंटबेटन योजना जिसने भारत को दो भागों में बांट दिया। ना चाहते हुए भी भारत के लोगों को इसको मानना पड़ा था। इसके कारण दोस्तों जो संविधान सभा के सदस्यों की संख्या थी 389, वो घट करके हो गई 299। और अब जो ब्रिटिश प्रांत से चुन करके आने वाले थे, ब्रिटिश प्रांत को कह दिया गया भारतीय प्रांत। <coughs> भारतीय प्रांत से उस समय जो टोटल 296 सदस्य चुन करके आने थे दोस्तों, वो हो जाते हैं अब मात्र और मात्र 229।
229 सदस्य चुन करके आने हैं भारतीय प्रांत से, और जो 93 सदस्य चुन करके आने वाले थे देसी रियासतों से, अब वो घट करके हो जाते हैं 70। तो टोटल 229 में 70 जोड़ दीजिए, हो जाएंगे 299 सदस्य। अब संविधान सभा की सदस्य संख्या कितनी हो गई, 299। अब ये संविधान सभा कार्य करने लगी, ठीक है। संविधान सभा जब भी संविधान सभा के रूप में कार्य करती तो इसके अध्यक्ष होते डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, और जब संविधान सभा विधायिका के रूप में काम करती तो इसके अध्यक्ष होते जीवी मावलंकर जी। जीवी मावलंकर जी को फादर ऑफ लोकसभा भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। मतलब जब भी हमको विधायिका के रूप में कार्य करना है तो उसके अध्यक्ष होंगे जीवी मावलंकर जी। और ये विधायिका के रूप में मतलब क्या, अब देश आज़ाद हो गया है तो भैया हमको कानून भी तो बनाने ना जल्दी जल्दी, खून खराबा बहुत हो रहा था उस समय, तो हमको कानून भी बनाना था। तो विधायिका के रूप में काम करेगा तो जीवी मावलंकर जी उसके अध्यक्ष होंगे, और जब संविधान सभा के रूप में कार्य करेगा तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी इसके अध्यक्ष होंगे, ठीक है। हमारे देश के संविधान को बनाने के लिए बहुत सारी समितियां बनाई गई थी, जिनमें से एक बहुत ही मेन समिति थी, वो थी प्रारूप समिति। प्रारूप समिति का गठन किया गया था 29 अगस्त सन 1947 को, और इसमें 7 सदस्य थे और इनके जो अध्यक्ष थे वो थे हमारे देश के संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर जी, ठीक है। मेनली इन्हीं को जिम्मेदारी मिली हुई थी हमारे देश के संविधान को बनाने का, और इन्होंने लगभग 60 देशों के संविधान का अध्ययन किया और तब जाकर के हमारे देश का संविधान बना। टोटल इन्होंने 141 बैठकें की थी और 6 महीने से भी कम का समय लिया था प्रारूप समिति ने हमारे देश के संविधान को बनाने में। अब प्रारूप समिति ने हमारे देश के संविधान को बना दिया है, अब इस पर चर्चा होना शुरू होना था। तो 4 नवंबर सन 1948 से इस पर चर्चा शुरू होती है, ठीक है। और 9 नवंबर सन 1948 तक पहली बार, मतलब टोटल 5 दिनों तक इस पर चर्चा होती है, ठीक है। उसके बाद फिर दूसरी बार संविधान सभा पर फिर से चर्चा शुरू होती है। संविधान पर चर्चा 15 नवंबर सन 1948 से शुरू होती है और 17 अक्टूबर सन 1949 तक होता है। इसमें टोटल 2653 संशोधन प्रस्तुत किया गया था, जिसमें 2473 पर विस्तार से चर्चा होता है। उसके बाद जो तीसरी बार संविधान पर फिर चर्चा स्टार्ट होती है और ये होता है दोस्तों आपका 14 नवंबर सन 1949 से 26 नवंबर सन 1949 तक। और 26 नवंबर सन 1949 को भीमराव अंबेडकर जी ने the constitutional is settled by the assembly be passed प्रस्ताव लाते हैं और वो पास हो जाता है और 26 नवंबर सन 1949 को हमारे देश का संविधान बन जाता है।
ठीक है, लेकिन 26 नवंबर सन 1949 को हमारे देश के संविधान को लागू नहीं किया जाता है। इसके पीछे भी एक कॉन्सेप्ट है, क्योंकि 26 जनवरी सन 1930 को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी। उसी दिन को ऐतिहासिक बनाने के लिए हमारे देश के संविधान को 26 जनवरी सन 1950 को लागू किया गया। संविधान को बनाने के लिए 2 साल 11 महीना 18 दिन लगा था, याद रखिएगा। हमारे देश के संविधान को बनाने में 2 साल 11 महीना 18 दिन लगा था और हम लोगों ने लगभग 60 देशों के संविधान का अध्ययन किया था। टोटल प्रारूप पर ही 114 दिनों तक चर्चा हुई थी, 11 बैठकें हुई थी और जो 12वां बैठक था वो हुआ था 24 जनवरी सन 1950 को। 24 जनवरी सन 1950 को हमारे देश का राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गीत और देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी चुने गए थे। ये सारी की सारी चीज़ें 24 जनवरी सन 1950 को हुई थी, याद रखिएगा। ठीक, अब मई 1949 में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन भी संविधान सभा ने ही किया था और हाँ 22 जुलाई सन 1947 को हमारे देश के तिरंगे झंडे को भी संविधान सभा ने अपनाया था। संविधान को अपने हाथों से प्रेम बिहारी नारायण जी ने लिखा था, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। और इनको हमारे देश के संविधान को लिखने में, सिर्फ लिखने में दोस्तों सजा सजा करके लिखा था इन्होंने, 6 महीने लग गए थे। इसके लिए इन्होंने 1 रुपये भी नहीं लिया था, बस इनका ये कहना था कि मैं अपना नाम संविधान में लिख सकूं हर पन्ने पर, ये बस इन्होंने मांगा था। ठीक है, तो हमारे देश के संविधान को किसने लिखा है दोस्तों? प्रेम बिहारी नारायण जी ने। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों मैं पूरा का पूरा कोशिश कर रहा हूँ कि हर एक एक चीज आप लोग को याद रहे, चित्र के माध्यम से आप लोग पढ़े, जिससे क्या हो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जब आप लोग बैठोगे तो आपसे दिक्कत ना के बराबर हो, मैक्सिमम चीज़ें आपको याद रहे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करेगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करेगा दोस्तों। और एक चीज़, हमारे देश के संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर जी, जिनको आधुनिक मनु भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, भीमराव अंबेडकर जी का संविधान के निर्माण में बहुत बड़ा योगदान है। हमारे देश का जब संविधान बना था तो उस समय 395 अनुच्छेद, 8 अनुसूचियां और 22 भाग थे। 395 अनुच्छेद, 8 अनुसूची और 22 भाग थे। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करेगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करेगा, क्योंकि मैं आप सभी को संविधान पूरा का पूरा डिटेल में खत्म करने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.